100 पॉइंट activity gtu का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर आप 100 पॉइंट एक्टिविटी के लिए FREE CERTIFICATE चाहते हो और वो भी Microsoft का चाहते हो तो उसके लिए एक जोरदार अपॉर्चुनिटी अभी चल ही रही है। तो हमारी Priyeshsir Vidhyapeeth टीम ने कोलैबोरेट किया है Microsoft के साथ और आपके लिए लेकर के आए हैं फ्री ट्रेनिंग सेशंस, जिसमें आपको फ्री में सीखने को भी मिलने वाला है और फ्री में सर्टिफिकेट भी मिलने वाला है। अगर मैं 100 पॉइंट एक्टिविटी की बात भी हटा दूं, खाली आपको सीखना है और सीख के सर्टिफिकेट भी लेना है जो आपको आगे आपके करियर में काम आएगा, आप आपके रिज्यूमे में रख पाओगे, ऐड कर पाओगे कि भाई Microsoft की ट्रेनिंग आपने ली हुई है वहां पे, तो वो भी एक अच्छा इंपैक्ट देती है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ प्रॉपर तरीके से समझाने वाला हूं और मैं आपको लाइव डेमो भी दिखाने वाला हूं कि कैसे आपको ये ट्रेनिंग लेनी है और उसके बाद कैसे आपको सर्टिफिकेट लेना है। उसमें रैंडम स्टूडेंट्स को सर्टिफिकेट के बाद भी बहुत सारी गिफ्ट्स मिलने वाली है, उसकी भी बात मैं यहाँ पे करने वाला हूं। तो वीडियो पूरा देखना और अच्छा लगे तो आपके फ्रेंड्स में शेयर भी करना, चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करना और ऐसी ही नई अपडेट के लिए हमारी व्हाट्सअप चैनल जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है उसको भी ज्वाइन कर लेना। सबसे पहले मैं आपको बेसिक आइडिया देता हूं, तो get the certificate of Microsoft and LinkedIn Premium for free, है ना। यहां से आप आपकी जॉब अपॉर्चुनिटी सेट कर सकते हो। आप इसका पैकेज देख लेना कितने में मिलता है। तो यहाँ पे ये भी आपको मिलेगा, अगर आप आपकी ट्रेनिंग पूरी कर दोगे तो रैंडम स्टूडेंट्स को एज ए गिफ्ट के फॉर्म में यहां से देने वाले हैं। Priyeshsir Vidhyapeeth brings to you Azure AI fundamentals of Microsoft. No fees, no subscription, कोई सब्सक्रिप्शन आपको नहीं लेना है, कोई फीस नहीं देनी है, खाली सीखना है, है ना। किसके बारे में सीखना है आपको यहाँ पे, तो खास ध्यान में रखो, आपको सीखना है एआई के बारे में, एआई के फंडामेंटल्स के बारे में। तो ये कंप्यूटर आईटी वाले बच्चों के लिए भी हेल्पफुल है, जिसको कंप्यूटर आईटी में इंटरेस्ट है, बाकी के ब्रांच वाले बच्चों के लिए भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे लिखा हुआ है गेट सर्टिफाइड फ्रॉम Microsoft, तो Microsoft की ओर से आपको सर्टिफिकेट भी मिलने वाला है। और 17,000, देखो मैंने बोला था ना, इसका पेमेंट आप एक बार चेक कर लेने, यहाँ पे लिखा है 17,000 का जो प्रीमियम होता है वो आपको यहाँ पे फ्री में मिलेगा सिलेक्टेड स्टूडेंट्स को। तो अब इसकी प्रोसेस क्या है, कैसे आपको इसमें पार्ट लेना है और कैसे आपको ये पूरी प्रोसेस करनी है, तो सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं एक लिंक दे रहा हूं, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। ये वीडियो जब आप देखोगे तो इसमें मैंने आपको पूरी प्रोसेस समझाई है, तो मैं आपको ले जाऊंगा अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर, पूरा वीडियो आप देख लेना और उसको करोगे तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। आप आराम से ये सेशंस को समाप्त भी करोगे और खत्म करने के बाद आपको वहां पे सर्टिफिकेट भी मिलने वाला है। तो पूरा देखते हैं कैसे करनी है process।
Hello dear students, Priyeshsir Vidhyapeeth के प्लेटफॉर्म के माध्यम से मैं आज आपके साथ Microsoft के द्वारा आपके लिए एक बहुत ही बड़ी लर्निंग अपॉर्चुनिटी को शेयर करने आया हूँ। अभी Microsoft का एक चैलेंज चल रहा है जिसका नाम है एम्बेसडर चैलेंज, जिसका नाम है Azure AI Fundamentals। इस चैलेंज के अंदर आपको Azure AI यानी कि AI के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें सीखने को मिलेगी। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये चैलेंज फरवरी 11, 2024 से लेकर फरवरी 26, 2024 तक लाइव रहने वाला है। तो इस समय के अंदर अंदर आपको इस चैलेंज को ज्वाइन करना पड़ेगा और फिर इसे कंप्लीट करना पड़ेगा।
जो भी स्टूडेंट्स इस चैलेंज को सक्सेसफुली कंप्लीट करते हैं और उसके बाद उन्हें ये कंप्लीशन फॉर्म भरना होता है, यानी कि जो भी स्टूडेंट्स चैलेंज को कंप्लीट करने के बाद इस कंप्लीशन फॉर्म को भरेंगे, उन सभी को Microsoft की तरफ से सर्टिफिकेट्स दिए जाएंगे और साथ ही में कुछ रैंडम स्टूडेंट्स को सिलेक्ट किया जाएगा और उन्हें 12 मंथ्स का LinkedIn Premium वाउचर दिया जाएगा, जिसमें एक वाउचर की कीमत करीबन सत्रह हज़ार रुपये होती है। तो ये सत्रह हज़ार रुपये के क्रेडिट्स जो है वो रैंडमली स्टूडेंट्स को सिलेक्ट किए जाएंगे और दिए जाएंगे, राइट। तो सबसे पहले मैं आपको समझाता हूं कि किस प्रकार से आप इस चैलेंज को कंप्लीट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ये ज्वाइन द चैलेंज वाला बटन दिख रहा है, उस पर आपको सबसे पहले क्लिक करना है। उसके बाद अगर आपका अकाउंट क्रिएटेड नहीं है तो आप यहाँ पर अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पर ऑलरेडी एक अकाउंट क्रिएट किया गया है, इसलिए मैं यहाँ पे सीधा नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा। लेकिन अगर आपका Microsoft लर्न के ऊपर अकाउंट क्रिएटेड नहीं है तो आपको क्रिएट वन पे क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा और जैसे ही मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है agree to the terms to enroll in ambassador challenge Azure AI fundamentals. तो यहाँ पर वो टर्म्स एंड कंडीशंस पे हमें क्लिक करने को कह रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद हमें कंटिन्यू पे क्लिक करना है, ठीक है। तो जैसे ही आप वहां पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे दिख रहा है क्या लिखा हुआ है, awesome you are enrolled for the ambassador challenge Azure AI fundamentals. अब जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, ये चैलेंज में आप ज्वाइन हो चुके हो। अब जैसे ही आप ज्वाइन हो चुके हो तो आपको ये ध्यान में रखना है कि आपको 26 फरवरी से पहले पहले इसे पूरा करना पड़ेगा। तो यहाँ पर स्टार्ट लर्निंग पे मैं क्लिक करूंगा और जैसे ही यहाँ पर मैंने स्टार्ट लर्निंग पे क्लिक किया, आप देख सकते हैं मेरे सामने अलग-अलग प्रकार के मॉड्यूल्स आ गए हैं। तो यहाँ पर दिखाया भी गया है कि हर एक मॉड्यूल को कंप्लीट करने में कितना समय लगेगा। जैसे कि ये फंडामेंटल एआई कॉन्सेप्ट्स का मॉड्यूल है, इसको कंप्लीट करने में 36 मिनट्स लगेंगे। फिर फंडामेंटल्स ऑफ मशीन लर्निंग को कंप्लीट करने में 1 आवर 54 मिनट लगेंगे। तो इसी प्रकार से सारे जो मॉड्यूल्स हैं यहाँ पर दिए गए हैं और इसका जो टोटल टाइम है वो आप देख सकते हैं 7 आवर्स एंड 5 मिनट। तो यहाँ पर 10 मॉड्यूल्स टोटल दिए हुए हैं, आपको ये दसों के दस मॉड्यूल को कंप्लीट करना है। जैसे ही आप इस मॉड्यूल को कंप्लीट करेंगे तो ये पूरा 100% हो जाएगा। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, ये फंडामेंटल एआई कॉन्सेप्ट्स पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये आप जैसे पहला आपने मॉड्यूल दिखाया तो ऐसे आप यहाँ से स्टडी करेंगे, ठीक है। फिर आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पर हमारा नेक्स्ट मॉड्यूल आया, यहाँ पर ये सारी चीज़ें आप स्टडी करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद ये नेक्स्ट मॉड्यूल आया, फिर से आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद का मॉड्यूल आएगा और ऐसे ही ये चलता रहेगा पूरा का पूरा। मैं आपको पहला मॉड्यूल कंप्लीट करके दिखा रहा हूँ। जैसे यहाँ पे मैंने कंटिन्यू पे क्लिक किया, फिर फिर से यहाँ पे मैं कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा, तो इस तरीके से ये सारी चीजें आप पढ़ेंगे तो आपको एआई का नॉलेज मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए रिस्पॉन्सिबल एआई क्या होता है, तो ये सारी चीजें आप पढ़ सकते हैं और यहाँ से आप समझ सकते हैं इन सभी चीजों को। फिर यहाँ पे आप जब कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो एक छोटा सा नॉलेज चेक होगा, ठीक है, जहां पर आपको जो है आंसर्स देने हैं इन सभी क्वेश्चंस के। अभी मैं रैंडमली सिलेक्ट कर रहा हूं, लेकिन आप सही से पढ़ के आंसर्स देना, ठीक है। तो जैसे ही आप आंसर्स देंगे सारे, देख सकते हैं मेरे दो आंसर राइट थे, एक आंसर रॉन्ग था, तो उसके बाद आप कंटिन्यू पे क्लिक कर सकते हैं। तो जैसे ही मैंने कंटिन्यू पे क्लिक किया, आपको अब एक चीज दिखाई देगी। यहाँ पर देखिए ये जो 42% कंप्लीटेड था, इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ, अब ये 100% कंप्लीटेड हो चुका है। तो यहाँ पर मेरा 10 मॉड्यूल में से एक मॉड्यूल, यहाँ पर जो 10 मॉड्यूल थे उसमें से एक मॉड्यूल कंप्लीट हो चुका है। वैसे ही करके आपको ये वाले सारे के सारे मॉड्यूल्स को कंप्लीट करना है और जैसे ही कंप्लीट हो जाएंगे सारे मॉड्यूल्स, यहाँ पर आपका 100% दिखेगा सभी के बाजू में, ठीक है। तो ये जब काम हो जाए उसके बाद आपको क्या करना है, तो उसके बाद आपको एक फॉर्म की लिंक भी दी हुई है, तो उस फॉर्म की लिंक पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपका पूरा नाम, आपकी ईमेल आईडी और आपके कॉलेज का नाम यहाँ पे आपको एंटर करना है। उसके बाद जैसे ही आप सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे, आपका रिस्पॉन्स जो है वहां तक पहुंच जाएगा और उसके कुछ ही दिनों में आपका जो सर्टिफिकेट है वो आपको मिल जाएगा। और अगर आप लकी रहे और रैंडमली सिलेक्टेड पार्टिसिपेंट्स में आपका नाम आया तो आपको LinkedIn Premium वाउचर भी आपके मेल एड्रेस पे भेज दिया जाएगा, राइट। ये सर्टिफिकेट बहुत ही वैल्यूएबल है क्योंकि यहाँ पर आप ऑफिशियली Microsoft से आपको क्या मिल रहा है, अर्निंग मिल रही है। जैसे कि आप हर एक मॉड्यूल कंप्लीट करेंगे तो आप अपनी अचीवमेंट को भी यहाँ से अनलॉक कर सकते हैं। और ये देखिए इस तरीके से आपकी अचीवमेंट है और आप सोशल मीडिया पे उसे शेयर भी कर सकते हैं और अपने रेज्यूमे में भी आप इस चीज़ को ऐड कर सकते हैं। तो ये पूरी प्रोसीजर थी कि किस प्रकार से आप चैलेंज को कंप्लीट कर सकते हैं, राइट। आशा रखता हूं कि आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। ये Priyeshsir Vidhyapeeth के द्वारा लिया गया एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव है जो कि स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही लाभदायक होगा, ताकि वो यहाँ से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में सीख सके और जितनी भी नई नई एआई में चीज़ें आ रही है उसे ध्यान से पढ़ सके, ठीक है। यहाँ पर सारे कलेक्शंस आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे कनेक्शंस है, मशीन लर्निंग के ऊपर है, Azure AI सर्विसेज पे है, कंप्यूटर विजन क्या होता है, तो इन सभी चीज़ों के बारे में आप एक्सप्लोर कीजिए, समझिए और आपको इसी चीज़ के लिए आपका सर्टिफिकेट मिलेगा। तो आशा रखता हूँ आपको यहाँ से सारी माहिती मिल चुकी होगी। धन्यवाद।